नमस्कार, सलाम, मेरा नाम है निशांत। आज हम फिर आपके सामने लेकर आए हैं एक न्यू वीडियो, इसमें हम कुछ आपको यूनिक चीज़ें बताएंगे। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, ताकि मैं अधिक से अधिक आपके लिए वीडियो बना सकूं। तो इसीलिए मैं आप लोगों के सामने ये वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें हम पांच यूनिक साइट के बारे में बताएंगे जो हर एक ग्राफिक डिजाइनर को जानना जरूरी है और वो अपने डिजाइनिंग में यूज कर सकता है इसको। तो चलिए सीखते हैं कि इस वीडियो में है क्या।
तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं कि जो फर्स्ट वेबसाइट है जो ग्राफिक डिजाइनर को जानना ही चाहिए वो है बैकग्राउंड इरेजर का। बेसिकली क्या होता है कि अगर हमें अपने डिज़ाइन में कोई पिक्चर यूज़ करना हो और उसका मुझे बैकग्राउंड अगर इरेज करना हो, हम उसे फोटोशॉप में ओपन करेंगे, पेन टूल से उसे सिलेक्शन बनाएंगे, या आप इरेजर टूल से इरेज करोगे, लेयर मास्क यूज़ करोगे, तो ये सारे ऑप्शन आप करेंगे, इसमें थोड़ा आपको टाइम लगेगा। तो हम इसका यूज़ नहीं करेंगे फोटोशॉप का बैकग्राउंड इरेज करने के लिए। हम google पे टाइप करेंगे रिमूव बीजी, रिमूव बीजी। आप देखिए यहाँ पे रिमूव बीजी आ गया, इसको क्लिक करेंगे। रिमूव इमेज बैकग्राउंड फ्री, ये बिल्कुल फ्री है, इसमें आपको कोई पे नहीं करना होगा। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया हुआ है इमेज अपलोड का, यहाँ पे आप अपलोड इमेज कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे और आपका जो लोकेशन, जो पाथ है उस इमेज का, वो आप यहाँ पे दे दीजिए। ये थोड़ा सा टाइम लेगा, अपलोड हो जाएगा। ये देखिए कितना जल्दी ये बैकग्राउंड को इरेज कर दिया। देखिए हेयर भी कितना परफेक्टली इरेज हुआ है। तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपने डिज़ाइन में और यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए। आपको लो क्वालिटी डाउनलोड करना है तो आप इससे डाउनलोड कर लीजिए, आपको हाई क्वालिटी में डाउनलोड करने के लिए आपको साइन अप करना पड़ेगा ये, लेकिन ये बिल्कुल फ्री है। तो फिलहाल मैं लो क्वालिटी ही डाउनलोड कर लेता हूँ। मैं देखता हूँ कि कैसा हुआ है हमारा इरेज। आप देख सकते हैं कि हमारा बैकग्राउंड इरेज हो गया है। और तो इस तरह से आप अपने डिज़ाइन में यूज़ कर सकते हैं, बहुत आसान है ये। सेकेंड ऑप्शन जो है वो है आइकन्स। हम कुछ भी डिज़ाइन बनाएं तो हमें आइकन की ज़रूरत होती है, तो हमें फ्री में आइकन चाहिए होगा। तो हम आइकन के लिए टाइप करेंगे google पे icons for everything, free icons पे क्लिक कर देंगे। सर्च का जो ऑप्शन दिया हुआ है आप यहाँ से सर्च कर डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे मुझे मोबाइल का आइकन चाहिए, ये देखिए ढेर सारा मोबाइल का आइकन आ गया है। आप इसको यूज़ कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड कैसे करेंगे, जैसे हमें ये चाहिए, Get this icon. और आपको करना क्या है कि आपको बेसिक डाउनलोड करना है। अगर प्रो में जाएंगे तो आपको पेमेंट करना पड़ेगा। आप बेसिक डाउनलोड कीजिए, हमने बेसिक कर लिया। और आपको एस बी जी चाहिए या पी एन जी चाहिए, आपको जो चाहिए आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आप देखिए ये डाउनलोड हो गया, हम इसको ओपन कर लेते हैं। ये लीजिए आपको ये आइकन आ गया। आप इसको अपने डिज़ाइन में यूज़ कीजिए, जो मर्जी आप कीजिए। थर्ड नंबर जो है वो है google फॉन्ट। google फॉन्ट हमने ओपन कर लिया है। इसका यूज़ क्या है कि जैसे हम कोई लोगो बना रहे हैं और हमें उस लोगो में फॉन्ट समझ में नहीं आ रहा है कि हम कौन सा फॉन्ट यूज़ करें, भी समझ में नहीं आ रहा, तो आप क्या कर सकते हैं कि सिंपल यहाँ पे अपना जो भी लोगो का नेम है वो टाइप कीजिए। लाइक मैं अपने ही चैनल का नाम टाइप कर देता हूँ यहाँ पे। ये देखिए अब Nishant Art के नाम से ये कितने सारे फॉन्ट आ गए। आप यहाँ से साइज़ भी इसका बढ़ा के देख सकते हैं। आप यहाँ से साइज़ बढ़ा लीजिए, ये ढेर सारा फॉन्ट आ गया। देखिए कितना सारा फॉन्ट है ये। आपको जो भी फॉन्ट इसमें से पसंद आ रहा है कि हाँ ये हमारे लोगों में परफेक्ट है, ये हमारे लोगों में मैच करता है, तो आप उस फॉन्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे मुझे ये फॉन्ट चाहिए, इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए डाउनलोड फैमिली, आप डाउनलोड कीजिए और अपने लोगों में अप्लाई कीजिए। I think आपको ये ऑप्शन सबसे ज़्यादा पसंद आया होगा। फोर्थ नंबर जो है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। जैसे कि हम कभी कोई इमेज देखते हैं, कोई पोस्टर देखते हैं, कोई डिज़ाइन देखते हैं, तो हमें उसमें फ़ॉन्ट दिखता है। हम लोग इतना फाइंड नहीं कर पाते कि ये फ़ॉन्ट कौन सा यूज़ हुआ है इस पिक्चर में, तो इसमें हम कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो हमें उस फ़ॉन्ट को पता करने के लिए हमारे पास एक ऑप्शन है जिससे हम इजीली पता कर सकते हैं कि ये कौन सा फ़ॉन्ट है। लाइक इस पे जो मैंने टेक्स्ट लिखा है मुझे नहीं पता है कि ये कौन सा फ़ॉन्ट है। चलिए हम पता करते हैं कि ये कौन सा फ़ॉन्ट है। उसके लिए हमें google पे जाएंगे और टाइप करेंगे what is the font. What is the font आ गया। अब यहाँ पे आपको देखिए ड्रॉप का एंड इमेज का ऑप्शन है, पी एन जी जे पी जी जो भी इमेज हो आप इसमें ड्रॉप कर दीजिए। तो इस पर क्लिक कीजिए और इसको यहाँ पे प्लेस कर दीजिए। कितने फॉन्ट को आपको करना है, जैसे इसमें कॉफ़ी को करना है, सबको करना है, तो मुझे मैं इसको ड्रैग करके पूरे फॉन्ट को चेक कर लेता हूँ। ये पूरा पूरे फॉन्ट को पता करना है कि कौन सा फॉन्ट है और यहाँ से एरो दिख रहा है आपको, इस एरो को क्लिक करना है आपको।
और थोड़ा सा प्रोसेसिंग का टाइम लेगा और आपको बता देगा ये कौन सा फॉन्ट है। देखिए अकबर बोल्ड फॉन्ट ये मैच कर रहा है, यानी ये अकबर बोल्ड फॉन्ट है। आप इसको फ्री फॉन्ट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इस तरह से किसी इमेज में फॉन्ट देखते हैं और आपको वो समझ में नहीं आ रहा है कि ये कौन सा फॉन्ट यूज़ हुआ है, तो आप इस साइट से आप इजीली ट्रेस कर सकते हैं फॉन्ट को और आप उसे फ्री फॉन्ट डाउनलोडर से आप फ्री में डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ से आप डाउनलोड करेंगे तो आपको पेमेंट करना पड़ेगा, आप फ्री फॉन्ट से डाउनलोड जाके कर सकते हैं। तो I think आपको ये भी वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अब आते हैं नेक्स्ट पे। सबसे लास्ट में जो आपको मैं बता रहा हूँ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डिजाइनर के लिए बेसिकली इंपॉर्टेंट है। अगर आप टी शर्ट डिज़ाइन करते हैं तो हिंदी में लोगो बनाते हैं तो आपको ये जानना चाहिए कि कैलिब्री फॉन्ट हम कहाँ से लेंगे। google पे आप टाइप करेंगे इंडिया फॉन्ट तो ये आपको इंडिया फॉन्ट आ जाएगा आपका ये। लेकिन ये आपको ट्रायल वर्जन डाउनलोड होगा, वन वीक थ्री डेज़ के लिए ट्रायल पे इसको यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि आ, कितना बेहतरीन डिज़ाइन आप इसमें कर सकते हैं। ये बेस्ट ऑप्शन है आपको यूज़ करने का। ख़रीदना है तो आप इसे ख़रीद सकते हैं। आप इस इंडिया फॉन्ट को ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, आठ हज़ार सात हज़ार का इसका पैकेज आता है, आप इसको ख़रीद सकते हैं। बहुत सारे आपको इसमें ऑप्शन मिलेंगे। ट्रायल वर्जन मैंने डाउनलोड किया है, मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह से हम इसको यूज़ करते हैं। ये आ गया और जैसे मुझे अपना नाम ही लिखना है तो हिंदी में चलिए लिखते हैं। देखिए ये मेरा नाम इस पे मैंने लिख लिया है। इसमें आप चेंजेस भी कर सकते हैं, जैसे आपको मात्राएं में चेंज करना है। ट्रायल वर्जन में उतना सारा ऑप्शन नहीं दिया होता है। आप जब इसको परचेज़ करेंगे तो आपको आपके सारे जो लॉक फॉन्ट हैं वो सारे खुल जाएंगे। अभी मेरे पास दो तीन ही फॉन्ट हैं इसमें ट्रायल वर्जन में। आप इंजॉय कीजिए इंडिया फॉन्ट को।
Thank you for watching my video. See you on next video. Bye bye.